है तो इसके फाइनल मेरिट लिस्ट जो है कल 2 सितंबर को जो है पब्लिश कर दिया गया और जो भी सिलेक्ट हुए हैं उन सारे छात्रों के लिए जो है यह आवश्यक सूचना है कि DV क्या होता है और यह DV कब से होगा और DV के दौरान जो है कौन-कौन से documents लगते हैं, ठीक है, ये सब कुछ जो है आप लोग को इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। Medical जांच जो है कब से होगा, ठीक है, और DV और Medical के दौरान जो है क्या कैंडिडेट्स आउट होते हैं, सब कुछ जो है इसी वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। तो शुरू से अंत तक इस वीडियो में बने रहेगा, आपका जो भी डाउट होगा, कन्फ्यूजन होगा, इस वीडियो को देखने के बाद जो है क्लियर हो जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देख लीजिए जो चौरासी सौ पंद्रह सीट हैं तो उसको योगदान के संबंध में जो है यह महत्वपूर्ण सूचना जो है सी एस बी सी की तरफ से जो है जारी किया गया है और 2 सितंबर 2022 को जो है फाइनल मेरिट लिस्ट जो है आप लोग का पब्लिश कर दिया गया। उसके बाद जो भी सिलेक्ट कैंडिडेट्स हुए हैं उनका जो है योगदान करने के लिए यहाँ पर डेट दिया गया है 15 सितंबर से लेकर जो है 15 अक्टूबर के बीच में जो है आप लोग को जो है योगदान करना है। पूरे एक मंथ का जो है समय दिया गया है, यानी कि जिस भी जिला इकाई में आपको जो है वहाँ पर जो है सेलेक्ट किया गया है उसी जिला इकाई में जाकर जो है आप लोग को योगदान करना है, ठीक है। और योगदान करने के समय जो है कौन-कौन से documents जो है आपको ले जाने हैं, सब कुछ इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, ठीक है। और देखिए सबसे पहले यहाँ पर आप लोग को हम बता देते हैं DV क्या होता है, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स नहीं जानते हैं, जो भी हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं वे सब जानते होंगे, लेकिन हाँ कुछ ऐसे भी कैंडिडेट्स हैं जो कि नहीं जानते। तो देखिए आपको बता देते हैं, DV का मतलब होता है Documents Verification, ठीक है। यानी कि मान लीजिए फिर से जो है यानी कि जो योगदान करने जाएंगे, ठीक है, तो वहीं पर जो है आपका फिर से जो है documents को वेरीफाई किया जाएगा, ठीक है। जब documents वेरीफाई किया कर लिया जाएगा, ठीक है, उसके बाद फिर आपको घर पर भेज दिया जाता है, ठीक है। तो DV के बाद क्या होता है, फिर आपका Medical होता है, ठीक है। Medical के बाद क्या होता है, आपका Do होता है, ठीक है। Do के बाद क्या होता है, आप लोगों की Joining कराई जाती है, उसके बाद आप लोगों की Salary मिलती है, ठीक है। तो सब कुछ इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। यदि आप इस चैनल से जुड़े होंगे तो किसी भी तरह का अपडेट होगा आप लोगों को समय समय पर दे दिया जाएगा। चलिए अब बात कर लेते हैं DV के दौरान कौन कौन से documents आपको लेकर जाने होते हैं। एक वैध फोटोयुक्त पहचान पत्र जैसे कि आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, ड्राइविंग लाइसेंस हो, इनमें से एक जो है आपको जो है योगदान के समय लेकर जाने हैं। उसके बाद जो है लिखित परीक्षा का एडमिट कार्ड आपको वहां पर लेकर जाने हैं। फिजिकल जो हुआ है उसका एडमिट कार्ड लेकर जाना है और फिजिकल के दौरान जो गेट पास आप लोग को मिलता है, ठीक है, तो उस गेट पास को भी आप लोग को पास में रखना है, ठीक है। उसके बाद पासपोर्ट साइज जो है 4 फोटो आपको वहाँ पर जो है लेकर जाने हैं, ठीक है। उसके बाद जो है जो भी कैंडिडेट जो क्रीमी लेयर के अंतर्गत आते हैं तो उनको क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट लेकर जाना है। जो नॉन क्रीमी लेयर के अंतर्गत आते हैं उनको नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट जो है वहाँ पर लेकर जाने हैं।
टेंथ और ट्वेल्थ का जो है प्रमाण पत्र जो है यानी कि सर्टिफिकेट लेकर वह जो है वहाँ पर जाना है। उसके बाद जन्म तिथि प्रमाण पत्र भी जो है आपको वहाँ पर लेकर जाने हैं। टेंथ सर्टिफिकेट के आधार पर जो है आपका जन्म तिथि जो है होना चाहिए, इस बात को आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद जो भी कैंडिडेट जो गोरखा के संबंधित हैं, ठीक है, उनको जो है गोरखा होने के संबंध में जो है प्रमाण पत्र जो है वहाँ पर लेकर जाने हैं। उसके बाद जो भी कैंडिडेट स्वतंत्रता सेनानी के अंतर्गत आते हैं तो स्वतंत्रता सेनानी होने के संबंध में जो है आपको प्रमाण पत्र जो है वहाँ पर लेकर जाने हैं, इस बात को आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद यहाँ पर बात कर लेते हैं यानी कि जाति प्रमाण पत्र जो है लेकर सबको जाना है, ठीक है। उसके बाद जो भी जो महिला है, विवाहित हो या अविवाहित हो, तो जाति प्रमाण पत्र जो है पिता के नाम पर जो है होना चाहिए, तो वही जो है वैध होगा, इस बात को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। उसके बाद निवास प्रमाण पत्र बनवा लीजिएगा, आय तो नहीं लगता है लेकिन बनवा लीजिएगा तो कोई दिक्कत तो नहीं होगा, ठीक है। और इसको भी बनवा लीजिएगा। और यह सभी के सभी जो है छः मंथ से जो है ज़्यादा पुराना जो है नहीं होना चाहिए, इस बात को आपको ध्यान में रखना है। महत्वपूर्ण जो है यहाँ पर पाँच नंबर कॉलम में दिया गया है, अभ्यर्थियों का निर्धारित अवधि जो है आवंटित जिला इकाई में योगदान करना जो है अनिवार्य है, अन्यथा उसकी उम्मीदवारी जो है रद्द की जा सकती है। यानी कि 15 सितंबर से लेकर जो है यानी कि 15 अक्टूबर के बीच में जो आपको योगदान करने के लिए समय का अवधि दिया गया है उसी के बीच में आप लोग को योगदान कर लेना है और जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी कर लीजिएगा, नहीं तो यदि आप इसके बीच में जो है योगदान नहीं कर पाते हैं फिर आपकी उम्मीदवारी जो है रद्द की जा सकती है, उसके बाद आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। तो इस बात को हमेशा आप लोगों को ध्यान में रखना है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं Medical जांच कब से होगा। देखिए आप लोग का जब DV जो है 15 सितंबर से शुरू होगा, ठीक है, उसके बाद ही जो है आप लोग को Medical का डेट मिल जाएगा, ठीक है। फिर भी यदि आप इस चैनल से जुड़े होंगे तो कोई भी अपडेट होगा आप लोग को समय पर जो है दे दिया जाएगा। अब कैंडिडेट्स के मन में ये डाउट बन रहा है कि क्या DV और Medical से भी जो है कैंडिडेट्स आउट होते हैं, तो जी हाँ, मान लीजिए किसी कैंडिडेट्स का जो है Documents Verification कराने के दौरान जो है यह पता पाया जाता है कि उनके documents में बहुत ज़्यादा गड़बड़ी है, इस परिस्थिति में जो है कैंडिडेट्स को जो है Documents Verification के दौरान भी जो है आउट किया जाता है और Medical के दौरान भी जो है कैंडिडेट्स को आउट किया जाता है। उस परिस्थिति में मान लीजिए किसी कैंडिडेट्स का जो है यानी कि Medical बहुत हद तक खराब है, उस परिस्थिति में जो है यानी कि Medical से आउट किया जाता है। बल्कि ये सब DV और Medical जो है सिंपल होता है, इस बात को भी आप लोग को ध्यान में रखना है, ठीक है। मैक्सिमम कैंडिडेट्स यानी कि 99% कैंडिडेट जो है इसमें पास हो जाते हैं, यानी कि 1% ही जो है ऐसे कैंडिडेट्स होते हैं जो कि इससे आउट होते हैं, ठीक है। तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है। और रेयर केस में कैंडिडेट जो है DV और Medical से आउट होते हैं, इसको भी आपको ध्यान में रखना है। अब जो भी अपडेट होता है, ठीक है, तो हम सबसे पहले जो है इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को अपडेट देते रहेंगे। तो आप लोग को फर्ज बनता है कि जितना जल्दी हो सके, ठीक है, यानी कि इस वीडियो को जो है अपने जो भी दोस्त हैं, ठीक है, उनके पास जो है आप लोग शेयर कीजिए और जैसे जैसे अपडेट मिलता रहेगा आप लोग के साथ जो है हम शेयर करते रहेंगे। फिलहाल इस वीडियो को इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं next video and next topic के साथ। Thank you.